नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार आज एक अच्छी खबर लेकर आपके बीच आया हूँ। हिंदुस्तान के चुनाव में महिला अब एक मुख्य मुद्दा बन गई है। पहले किसान एक मुख्य मुद्दा बना, समर्थन मूल्य से ज़्यादा पे उसकी उपज को खरीदने का एक मुकाबला चला राजनीतिक दलों के बीच। छत्तीसगढ़ में हमने देखा कि bhupesh baghel की सरकार और विपक्ष में जो भाजपा थी, इनके बीच में एक किस्म से बोली लगी कि किसान को ज़्यादा दाम कौन सी पार्टी देगी। उस बोली में बीजेपी आगे निकल गई। इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल दाम देने की घोषणा, 21 क्विंटल धान प्रति एकड़ खरीदना, ऐसी उसने घोषणा की। इसी के आसपास की घोषणा bhupesh baghel की सरकार की भी थी। तो ज़्यादा असर कांग्रेस को अपनी घोषणा का नहीं देखने मिला। दूसरी तरफ किसानों की जिस मदद से bhupesh baghel की सरकार 2018 में बनी थी, वो मदद इस बार काम नहीं आई, क्योंकि इस बार भाजपा ने उसी के टक्कर का, उसी के बराबरी का एक प्रस्ताव, एक तोहफा, एक चुनावी घोषणा किसान के सामने रख दी थी। अब बारी आई महिलाओं की, तो बीजेपी ने अभी 2023 के विधानसभा चुनाव में ये घोषणा की कि उसकी सरकार आने पर हर विवाहित महिला को एक हजार रुपया महीना दिया जाएगा। खूब आगे बढ़कर महिलाओं ने फॉर्म भरना शुरू किए, पूरा माहौल बदल गया बीजेपी के पक्ष में। एक करोड़ महिला मतदाताएं हैं। हालाँकि इसमें केवल विवाहित के लिए कहा गया था, लेकिन 18 साल के अधिक की जो महिला मतदाता थी वो भी आगे जाके विवाहित होने की ही उनकी संभावना ज़्यादा रहती है, तो सबको लग रहा था कि ये एक हज़ार रुपया महीना उनको मिलने लगेगा। हालाँकि जब शुरू हुआ तो भाजपा ने कुछ शर्तें लगाई, सरकारी नौकरी वाले परिवारों को नहीं मिलेगा, आयकर दाता परिवारों को नहीं मिलेगा, फिर भी 70 लाख महिलाओं को मिलना शुरू हो गया है। 70 लाख महिलाएं, ये तीन सवा तीन करोड़ की आबादी में 70 लाख महिलाओं को अगर मिल रहा है तो ये छोटी बात नहीं है।
खैर, कांग्रेस पार्टी ने इस बार अभी कुछ दिन पहले भी घोषणा की थी। कांग्रेस पार्टी ने अभी 14 मार्च को एक घोषणा की थी जिसमें उसने ये कहा था कि एक नारी न्याय योजना वो लेकर आएगी अगर सत्ता में आएगी तो, और जो सबसे गरीब परिवार हैं, सबसे गरीब परिवार, उनमें से एक परिवार की एक महिला को एक लाख रुपए साल दिया जाएगा। अब इस आंकड़े के फर्क को समझने की जरूरत है। छत्तीसगढ़ में बीजेपी की सरकार ने एक हजार रुपया महीना तमाम शादीशुदा महिलाओं को देना शुरू किया, जिसमें सत्तर लाख महिलाओं के नाम दर्ज हुए हैं, उनको मिल रहा है पैसा, दो महीने का मिल चुका है। कांग्रेस का आंकड़ा थोड़ा अलग है। सबसे गरीब परिवार ये कांग्रेस ने पहले दिन कहा। ये कांग्रेस ने 2019 के लोकसभा चुनाव के अपने चुनावी घोषणा पत्र में भी इसको दूसरे तरीके से कहा था। अमाउंट कम रखा था, बहत्तर हजार रुपया साल रखा था उस समय, इस बार बढ़ाकर एक लाख कर दिया है। लेकिन जो पहली घोषणा आई थी 14 मार्च को, जिसको राहुल गांधी, खड़गे, कांग्रेस पार्टी सबने अपने ट्विटर अकाउंट पे भी डाला था, ये जारी की गई थी जानकारी, उसमें कहा गया था सबसे गरीब परिवारों में। अब सबसे गरीब परिवारों के बारे में कोई अंदाज लगाए कि किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा। इसके पहले ही जो कांग्रेस की घोषणा पत्र कमेटी में छत्तीसगढ़ से एक मेंबर हैं, डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो यहाँ के रह चुके हैं, ये संयोजक हैं, कांग्रेस की अखिल भारतीय चुनावी घोषणा पत्र कमेटी के संयोजक हैं टी एस सिंहदेव। उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को कहा था 14 मार्च को, मैं वहीं से पढ़कर बता रहा हूं। टी एस सिंहदेव ने कहा था, हम अभी भी भारत सरकार के जनगणना का इंतजार कर रहे हैं, एक बार जब सरकार इसको कर लेगी तो हम महिलाओं की शिनाख्त कर पाएंगे, यानी किनको ये दिया जाए, कौन इसकी हितग्राही रहेंगी। उन्होंने कहा, टी एस सिंहदेव ने, अभी अलग-अलग कई संस्थाओं के अलग-अलग आंकड़े हैं जो एक दूसरे से मैच नहीं करते हैं, इसलिए ये जाहिर है कि पहले भारत सरकार को जनगणना करनी पड़ेगी, उसके बाद ही हम शिनाख्त कर पाएंगे कि इस नारी न्याय योजना का फायदा, महालक्ष्मी नाम दिया है कांग्रेस ने इसको, इसका फायदा किसको मिले। टी एस सिंहदेव ने आगे कहा था इंडियन एक्सप्रेस को कि एक आंकड़ा जो है वो ऐसे सबसे गरीब परिवार छह सात फीसदी बताता है, दूसरा बताता है कि करीब बारह फीसदी ऐसे हैं, तीसरा आंकड़ा बताता है कि पंद्रह सोलह फीसदी परिवार सबसे गरीब हैं, लेकिन सरकार जो है उसने अभी तक जनगणना नहीं की है। 2011 के बाद के जनगणना के कोई आंकड़े नहीं हैं।
इसलिए जब जनगणना के आंकड़े आएंगे तब कांग्रेस पार्टी की सरकार अगर बनती है तो वो ये तय कर सकेगी कि कितनी महिलाओं को, कौन सी महिलाओं को इसका फायदा मिले। मामला बड़ा गड़बड़ है। कांग्रेस चुनाव घोषणा पत्र तो अपना कर रही है, लेकिन उसको मोदी सरकार या केंद्र सरकार के जनगणना से जोड़कर रख रही है सामने। ये टी एस सिंहदेव ने अलग से कहा था, राहुल गांधी, खड़गे और कांग्रेस ने नहीं कहा था ये। ये टी एस सिंहदेव ने कांग्रेस की अधिकृत औपचारिक घोषणा से परे जाकर ये कहा था। इनका महत्व कम नहीं है। ये अनधिकृत इसलिए नहीं माने जा सकते सिंहदेव कि ये कांग्रेस के चुनावी घोषणा पत्र कमेटी के संयोजक हैं, तो इनकी बात को तो गंभीरता से लेना होगा। अब मैं थोड़ा सा पुराने आंकड़े पर जाता हूं। पुराना आंकड़ा ये कहता है कि 2019 में जब कांग्रेस ने कहा था कि हम हर गरीब परिवार की एक महिला को देंगे बहत्तर हजार रुपया साल, शायद छः हजार रुपया महीना बैठता था वो, सरकार नहीं बन पाई कांग्रेस की उस घोषणा के बाद भी, तो इन्होंने बढ़ा के एक लाख कर दिया है। उस वक्त ये अंदाज था कि देश की करीब बीस फीसदी आबादी उसमें आती है और बीस फीसदी आबादी में पाँच करोड़ परिवार ऐसे गरीब परिवार बैठते हैं जिसकी एक एक महिला को ये मिलेगा। यानी 2019 में कांग्रेस का अंदाज था कि करीब पाँच करोड़ महिलाओं को ये फायदा मिलेगा उसका। उसके बाद इस घोषणा पत्र में एक शब्द बदल गया है कि सबसे गरीब, उस समय गरीब था, अब सबसे गरीब हो गया है। मतलब यह है पाँच करोड़ महिलाओं से और कम हो गया होगा, ऐसा मेरा अंदाज है। मेरा अंदाज है कि पाँच करोड़ महिलाओं से और कम हो गया होगा, क्योंकि अब सबसे गरीब की बात हुई थी। लेकिन मैं दिलचस्प बात बतलाता हूं, ये चौदह मार्च के बाद में अभी ये करीब करीब बीस दिन बाद कांग्रेस का औपचारिक घोषणा पत्र अभी जारी हुआ है आज ही। ये घोषणा पत्र कहता है प्रत्येक गरीब भारतीय परिवार को बिना शर्त नगद हस्तांतरण के रूप में एक लाख रुपए प्रतिवर्ष देने के लिए महालक्ष्मी योजना शुरू की जाएगी। हितग्राहियों की पहचान सबसे जरूरतमंद परिवारों में से की जाएगी। ये एक जगह प्रत्येक गरीब कह रहा है, एक जगह सबसे जरूरतमंद कह रहा है, ये ये भी कह रहा है कि यह राशि सीधे घर की सबसे बुजुर्ग महिला के बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी। बुजुर्ग महिला के नहीं रहने पर इसे परिवार के सबसे बुजुर्ग सदस्य के खाते में स्थानांतरित किया जाएगा। इसका मतलब यह भी है कि परिवार में अगर कोई महिला नहीं रह गई है तो जो सबसे बुजुर्ग पुरुष है उसके खाते में भी ये जा सकता है। और इसने तो पुरुष महिला नहीं कहा है, कोई ट्रांसजेंडर परिवार है शायद उसमें भी जा सकता है किसी के खाते में, लेकिन ये बारीक डिटेल्स तो बाद में जुड़ते हैं। अब मैं थोड़ा सा इस पे जा रहा हूँ। कांग्रेस का आज का औपचारिक घोषणा पत्र ये कहता है, प्रत्येक गरीब परिवार की एक महिला को लाख रुपए साल देने की महालक्ष्मी योजना है। ये ये बड़ा साफ है घोषणा पत्र, कम से कम इतना तो कह रहा है ये। आगे जरूर कह रहा है कि हितग्राहियों की पहचान सबसे जरूरतमंद परिवारों में से की जाएगी। अब यहीं पे मैं एक चीज को लेकर हैरान हूं। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी ने औपचारिक रूप से ये कहा है कि हर महिला को एक लाख रुपए साल दिए जाएंगे। एक तरफ ये कहा जा रहा है कि 20 फीसदी आबादी इतनी गरीब है, उसमें हर परिवार की एक महिला को दिया जाएगा जो करीब पाँच करोड़ होता है। अब अगर हर महिला का तो 140 करोड़ के आबादी में 70 करोड़ महिलाएं होती हैं, 70 करोड़, तो 70 करोड़ महिलाओं को देने की बात जो है वो छत्तीसगढ़ का कांग्रेस पार्टी का बार बार का घोषणा पत्र कह रहा है, जो जुबानी कह रहे हैं, यहाँ के कैंडिडेट कह रहे हैं, छत्तीसगढ़ कांग्रेस की पार्टी कह रही है, इनकी प्रेस विज्ञप्ति कह रही है, इनके पोस्टर कह रहे हैं, इनके बैनर कह रहे हैं, जो फॉर्म ये भरवा रहे हैं वो फॉर्म कह रहे हैं। ये फासला क्या है? ये कांग्रेस पार्टी दिल्ली में जो कह रही है, पिछले चुनाव में उसने जो आंकड़े रखे थे, इस बार आंकड़े नहीं रखे हैं, लेकिन मैं मान लेता हूं पिछले चुनाव के आंकड़े सही थे। तो 20 फीसदी सबसे गरीब आबादी में पाँच करोड़ परिवार होते हैं, हर परिवार की एक महिला को दिया जाएगा तो पाँच करोड़ महिलाओं को मिलेगा। यहाँ पर छत्तीसगढ़ में बिना उम्र, बिना आय, बिना कमाई, आर्थिक स्तर किसी के भी बिना, कांग्रेस यहाँ जो फॉर्म भरवा रही है महिला मतदाताओं से, हम आपको दिखाएंगे फॉर्म अभी साथ साथ, फॉर्म भरते महिलाओं की फोटो दिखाएंगे, फॉर्म दिखाएंगे, कांग्रेस की विज्ञप्ति दिखाएंगे। वो किसी गरीब का जिक्र नहीं कर रही है, वो कुछ नहीं कर रही है, वो सीधा सीधा कह रही है कि एक लाख रुपया साल हर महिला को मिलेगा। मेरे सामने कांग्रेस प्रत्याशी विकास उपाध्याय, जो राजधानी रायपुर के उम्मीदवार हैं कांग्रेस के, वो फॉर्म बांट रहे हैं। आरंग के राजीव भवन में, उन्हीं के चुनाव क्षेत्र में आता है, उन्हीं की विज्ञप्ति है तो गलत नहीं हो सकती। विकास उपाध्याय ने महिलाओं को योजना के फॉर्म बांटे। उन्होंने कहा, कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में हर घर की महिला को आठ हजार तीन सौ तैंतीस रुपये देने का वायदा किया है।
इन्होंने कहा कि हर महिला को 8,333 रुपया दिया जाएगा। मेरे पास एक कार्ड है विकास उपाध्याय का, जिसमें कहा गया है प्रत्येक परिवार की एक महिला को महालक्ष्मी नारी न्याय गारंटी का 8,333 रुपया प्रति माह दिया जाएगा। इन्होंने रकम भी लिख कर ये पोस्टर आपको दिखाएंगे अभी हम। ये पोस्टर हर परिवार की एक महिला को लिखा है। मैं मान लेता हूं कि 140 करोड़ की आबादी है, अगर हम एक परिवार में 5 को भी गिनते हैं, 5 लोगों को भी गिन लेते हैं, 6 लोगों को गिन लेते हैं, तो भी 25 करोड़ से ऊपर परिवार ऐसे होते हैं। खुद कांग्रेस जो है उसने पिछले चुनाव के अपने घोषणा पत्र में जो कहा था उसके हिसाब से 5 करोड़ महिलाएं होती थी, ऐसी 5 करोड़ परिवार होते थे। इस बार ये 25 करोड़ के करीब का वायदा कर रहे हैं। गरीब वरीब सब शब्द हटा दिया है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के उम्मीदवारों ने सब गरीब वगैरह हटा दिया है, कोई गरीब अमीर नहीं, प्रत्येक परिवार की एक महिला को, यानी मेरे जैसे परिवार की महिला को जिनकी अपनी कमाई है, तनख्वाह मिलती है, उनको भी विकास उपाध्याय के वायदे के मुताबिक एक महिला को 8,333 रुपया मिलेगा। फॉर्म भरवाए जा रहे हैं, हम आपको फॉर्म भी दिखाते हैं। ये फॉर्म देखिए, नारी न्याय गारंटी महालक्ष्मी प्रत्येक परिवार की एक महिला को, कोई गरीब अमीर का भेदभाव नहीं रखा गया है। क्या है ये? क्या अखिल भारतीय स्तर पर जो कांग्रेस पार्टी है वो और छत्तीसगढ़ की कांग्रेस पार्टी है अलग-अलग है? छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी घोषणा कर रही है कि हर महिला को 1 लाख रुपया साल दिया जाएगा, हर परिवार की एक महिला को दिया जाएगा, ऐसा कह रही है। हर महिला के बजाय हर परिवार की एक महिला कहना ठीक है। क्या सचमुच ऐसा करेगी? कहाँ से करेगी छत्तीसगढ़ की कांग्रेस? अभी तो दिल्ली में ही कांग्रेस पार्टी का बैंक खाता जब्त पड़ा है। ये तो सरकार आने के बाद की बात है। कितना पैसा देगी इस एक योजना में? दिल्ली में यूपीए की सरकार आए, एनडीए की सरकार आए, इंडिया गठबंधन की सरकार आए, किसी एक योजना में महिलाओं के खाते में सीधा पैसा भेजने में कोई भी केंद्र सरकार कितना पैसा दे सकती है? कांग्रेस ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में इसका बजट नहीं बताया है, संख्या भी नहीं बताई है, केवल चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया है। उसमें कह दिया है कि प्रत्येक गरीब भारतीय परिवार में 1 लाख रुपया दिया जाएगा, जो सबसे बुजुर्ग महिला होगी उसको दिया जाएगा। किसको सही मानूं मैं?
जो कांग्रेस पार्टी औपचारिक घोषणा पत्र जारी कर रही है, मैं उसको सही मानूं कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी जो फॉर्म भरवा रही है महिलाओं से, उसको मैं सही मानूं। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी के फॉर्म जो है उसमें मेरे घर की महिला जो है वो भी फॉर्म भर सकती है, उसमें कुछ भी नहीं है, कोई सीमा नहीं है आय की, प्रत्येक परिवार की एक महिला को। मैं कांग्रेस के खिलाफ ये बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये बात कर रहा हूं कि महिला मतदाता जो कि आधी हैं देश में, आधे से ज़्यादा हैं शायद, वोट भी उनका आधे से ज़्यादा पड़ता है, अगर उनके भलाई की कोई बात हो रही है और जो गरीब महिलाएं हैं वो ज़्यादा वोट डालती हैं। कांग्रेस ने खुद ही 14 मार्च के बाद से अभी तक सबसे गरीब से सबसे शब्द को हटा दिया है, गरीब परिवार कर दिया है, प्रत्येक गरीब परिवार कर दिया है, सबसे गरीब शब्द, सबसे शब्द हटा दिया है 14 तारीख से अभी तक। तो दिल्ली में खुद कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में ये बड़ा फर्क कर दिया है, सबसे गरीब भारतीय परिवार और गरीब भारतीय परिवार, इसमें बड़ा फर्क है, आय सीमा में बड़ा फर्क है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस और उदार हो गई है। विकास उपाध्याय राजधानी के नेता हैं, यहाँ के कैंडिडेट हैं वो कांग्रेस पार्टी के, वो खुलकर फॉर्म भरवा रहे हैं। जहाँ उन गाड़ी रुकती है वहाँ फॉर्म के गट्ठे के गट्ठे उतर रहे हैं, हर महिला फॉर्म भर रही है, क्योंकि हर महिला को मिलेगा लाख रुपया साल। किसको काटता है? 8,333 रुपया साल बहुत सारी कामकाजी महिलाओं की कमाई नहीं है, उनकी तनख्वाह नहीं है। 3,000, 4,000, 5,000 रुपए महीने में बहुत सारी महिलाएं काम करती हैं। किसको कहते हैं 1 लाख रुपया साल? तो अगर कांग्रेस पार्टी छत्तीसगढ़ में ये वायदा कर रही है कि वो हर परिवार की एक महिला को 1 लाख रुपया साल देगी, तो ये राष्ट्रीय कांग्रेस से बहुत आगे बढ़ के किया जा रहा है, ये वायदा है। मतदाताओं को पूछना चाहिए कांग्रेस पार्टी से कि कांग्रेस ने आज के घोषणा पत्र में दिल्ली में ये कहा है और यहाँ पर छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के कैंडिडेट कांग्रेस पार्टी कुछ और कह रहे हैं। इन दोनों के बीच में सच कहाँ है? फासला बहुत बड़ा है। मुझको लगता है कि हर गरीब परिवार ये बहुत सारे हो सकते हैं और हर परिवार ये उससे बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। अंदाज ये है पिछले चुनाव का कांग्रेस का कि 20% परिवार सबसे गरीब थे। अगर कांग्रेस उसी को पैमाना बनाकर चल रही है 20% परिवारों को, तो छत्तीसगढ़ कांग्रेस के हिसाब से तो बचे 80 फीसदी परिवार भी जुड़ जा रहे हैं, इसमें पाँच गुना हो जाना चाहिए। तो देश में पाँच करोड़ परिवार, पाँच करोड़ महिला के बजाय ये 25 करोड़ परिवारों की 25 करोड़ महिलाओं को दिया जाएगा। क्या ऐसा सचमुच होने जा रहा है? मैं बजट नहीं बनाता हूं सरकारों का, न छत्तीसगढ़ सरकार का न केंद्र सरकार का। जो पार्टी वायदा करती है वो जाने कि वो पैसा कहाँ से लाएगी, कैसे देगी। महिलाओं को पैसा मिलेगा, अच्छी बात है, मिलना चाहिए। क्या केंद्र सरकार का बजट भी इतना रहेगा कि 25 करोड़ महिलाओं को ऐसा दिया जा सके जो छत्तीसगढ़ में उनकी पार्टी वायदा कर रही है? ये वायदा क्या है? मुझको अभी तक भाजपा के लोग जो हैं वो इस वायदे के हिसाब किताब को लेके आवाज़ उठाते दिख नहीं रहे हैं। मैं भाजपा के हिस्से का काम करना नहीं चाहता, मैं कांग्रेस के हिस्से का भी काम करना नहीं चाहता। मेरी दोनों ही पार्टियों से बराबरी की दूरी है। लेकिन मैं ये जरूर समझना चाहता हूं कि जिन महिलाओं से फॉर्म भराया जा रहा है, क्या विकास उपाध्याय अपनी जेब से ये पैसा दे सकते हैं, या इनकी पार्टी की सरकार भी बन जाएगी दिल्ली में तो क्या इतना पैसा वो सरकार देगी? ये तो उसके वायदे में नहीं है जो छत्तीसगढ़ में किया जा रहा है। मैं छत्तीसगढ़ महतारी, छत्तीसगढ़ की महिला, मैं इसके हक में ये खुलासा चाहता हूं। कांग्रेस पार्टी ये खुलासा करे कि छत्तीसगढ़ में उसके उम्मीदवार, उसकी पार्टी का प्रदेश संगठन जो फॉर्म भरवा रहे हैं, क्या देश की कांग्रेस पार्टी उसकी जिम्मेदारी ले रही है? मैं इतना समझना चाहता हूं, ये खुलासा चाहता हूं मैं। इससे फायदा कांग्रेस को हो, भाजपा को हो, मेरा उससे धेला लेना देना नहीं है। मेरा उससे आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये का भी लेना देना नहीं है। मैं महिला नहीं हूँ तो चाहे किसी भी तबके की महिला को मिले, मुझको तो ये पैसा मिलना नहीं है। आप सोच के देखिएगा, आपके पास कोई आए भाजपा या कांग्रेस के लोग वोट मांगने के लिए, उनसे पूछिएगा कि ये जो आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया है हमको भी मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा तो फॉर्म क्यों नहीं भरवा रहे हो हमारे से? और जब आप फॉर्म भरवा रहे हो, आपके पोस्टर में, आपके बैनर में सब जगह लिखा हुआ है, प्रत्येक परिवार की एक महिला को आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस प्रति माह हंसते मुस्कुराते विकास उपाध्याय की तस्वीर छपी है। वो कहते हैं ना, मुस्कुराहट के मामले में इनकी सब तस्वीरों में ये मुस्कुराते हैं। मैं नहीं जानता कि चुनाव के बाद अगर दिल्ली में इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी तो उसके बाद फॉर्म भरने वाली हर महिला मुस्कुरा सकेगी, या हर गरीब परिवार की एक महिला मुस्कुरा सकेगी, या सबसे गरीब परिवार की महिला मुस्कुरा सकेगी। हो सकता है हिंदुस्तान की महिला की दुआ लग जाए छत्तीसगढ़ में, जैसे आपने देखा है पिछले विधानसभा चुनाव में mahtarivandanayojana इस कदर लोकप्रिय हुई कि महतारी ने भाजपा का वंदन कर दिया, उनको सत्ता में बिठा दिया। हो सकता है कि देश में महिलाओं को हर कैंडिडेट कांग्रेस के अगर विकास उपाध्याय जैसे हंसते मुस्कुराते यही कहते रहेंगे, प्रत्येक परिवार की एक महिला को मिलेगा ये, तो हो सकता है कि इंडी इंडिया कोलिशन की सरकार बन जाए दिल्ली में। देखना पड़ेगा कि किसको क्या मिलेगा। फिलहाल आप अपना वोट तय करने के पहले आपके दरवाजे कांग्रेस बीजेपी के जो भी आए कैंडिडेट, प्रचार करने वाले कार्यकर्ता, उनसे पूछिए कि भई ये राज क्या है, हमको मिलेगा कि नहीं। जो संपन्न महिलाएं वो भी पूछें कि इसमें तो लिखा है प्रत्येक परिवार, हमारा भी आता है उसमें। पूछ के देखिएगा। वोट देने के पहले वायदों को ठोक बजा लेना आपकी अपनी जिम्मेदारी है। आपको हमारी ये बात अच्छी लगती है कि हमने किसी तर्क संगत, न्याय संगत बात को उठाया है, तो हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों परिचितों को इसको ज़रूर भेजिएगा। उनके घर में कोई ना कोई महिला हो सकती है, हो सकता है परिवार में ना हो महिला, काम करने घर में कोई महिला आती हो, उनके साथ ऑफिस में कोई महिला हो, उनको बढ़ाएं इसको। हर महिला को समझ लेना चाहिए अच्छे से उसके जो उसके साथ जो वायदा किया जा रहा है वो कितना खरा है, कितना खोटा है। आप समझिएगा इस बात को अच्छे से, अपना वोट अच्छे से सोच समझ के दीजिएगा। कांग्रेस भाजपा जो भी आपसे वायदा कर रहे हैं अच्छे से समझ लीजिए, खुलासे से पूछिए। जैसे आप एक मिक्सी भी खरीदने जाती हैं ना बाजार, तो आप पूछती हैं ये कितना काम करेगी, कितने घंटे चला सकते हैं, इसमें कड़ी चीज़ें पीस सकते हैं कि नहीं, पी सूखा चना पीस जाएगा कि नहीं, बनाने के लिए सर्विस सेंटर कहाँ है। आपके वोट की कीमत भी ज़्यादा है, एक मिक्सी से वॉशिंग मशीन से ज़्यादा है। आप पूछ के देखिएगा इन लोगों से कि तुम क्या दोगे भाई, पहले बतलाओ। ठीक है, हंसता हुआ नूरानी चेहरा दिखेगा आपको, विकास उपाध्याय आपके यहाँ प्रचार के लिए आएंगे, उनसे पूछिएगा। एक कोई यूट्यूब चैनल वाले सुनील कुमार जी ने कहा है आपसे पूछने के लिए, ऐसा पूछ के देखिएगा। फिर मिलते हैं आपसे। चलते चलते एक छोटी सी सलाह आपको और, लगातार दोपहिया के एक्सीडेंट में लोग मारे जा रहे हैं। मेरे कैमरा पर्सन ने अभी सुबह सुबह मुझको दिखाया कि दो स्कूटी या दो स्कूटर टकरा गए, उसी में मर गए लोग।
टकराने से कोई एक कहीं छिटक के गिरे, वो ट्रक आ रही थी उसके नीचे आ गए। थोड़ा सोच के देखिए कि न ऐसी टक्कर की नौबत आनी चाहिए, न कुचलने की नौबत आनी चाहिए, न सिर पे चोट लगने से मरने की नौबत आनी चाहिए। अगर आप दोपहिया पे हैं, चाहे चला रहे हैं या पीछे बैठे हैं, हेलमेट ज़रूर लगा कर रखिए। नियम भर पुलिस का है, सिर आपका है। आप नियम की इज्जत मत करो कि नियम की इज्जत करना है इसलिए हेलमेट लगाएं। आप अपने सिर की इज्जत करो, अपने परिवार की ज़रूरत की इज्जत करो। आप चाहे कमाऊ ना भी हों परिवार में, आप चाहे पूरी तरह से निकम्मे और नालायक हों, तो भी आपके परिवार में आपके सिर की इज्जत होगी, कदर होगी। इसलिए सड़क पर दोपहिया पर चलते हुए हेलमेट लगा कर रखिए। फिर मिलेंगे।